तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Google Translate एप्लीकेशन के बारे में। अगर दोस्तों आप इंग्लिश नहीं जानते हैं तो दोस्तों आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। अगर दोस्तों आप Google Translate एप्लीकेशन चलाना सीख जाते हैं तो दोस्तों आप अपने फ़ोन के किसी भी इंग्लिश एसएमएस को बहुत ही आसानी से हिंदी में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप Google Translate एप्लीकेशन चलाना सीख जाते हैं तो आप किसी भी किताब को सिर्फ एक से दो सेकंड के अंदर आप इंग्लिश से हिंदी में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा, आप इसे वहां से आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको आ जाना है अपने प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर पे आ जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सर्च करना है Google Translate, इसको आपको सर्च करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको इस वाले एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। यहाँ पर मैंने इसे पहले से इंस्टॉल कर रखा है, तो यहाँ पर आपको इसे ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जैसे किसी भी इंग्लिश वर्ड को हिंदी में कन्वर्ट करना है तो यहाँ पर आपको सबसे पहले लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन दोस्तों यहाँ पर आपको दिख जाएगा। तो आप जिस भी लैंग्वेज में कन्वर्ट करना चाहते हैं यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर मैंने पहले से सेलेक्ट कर रखा है, मुझे इंग्लिश से हिंदी में कन्वर्ट करना है। तो आपको इसे चेंज करने के लिए सिंपल से आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपको ढेर सारी लैंग्वेज मिल जाएंगी, तो आप जिस भी लैंग्वेज में translate करना चाहते हैं आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने पहले से इंग्लिश टू हिंदी कर रखा है। तो यहाँ पर दोस्तों कन्वर्ट करने के लिए सिंपल सा आपको यहाँ पर इंग्लिश वर्ड लिखना है, तो आपको यहाँ नीचे उसका हिंदी ट्रांसलेशन तुरंत के तुरंत यहाँ पर आपको मिल जाएगा। जैसे यहाँ पर मैं लिखता हूँ place a pencil on on one side. तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं नीचे आपको इसका हिंदी ट्रांसलेशन मिल जा रहा है। अगर दोस्तों आप चाहे तो यहाँ पर माइक वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप जल्दी जल्दी इसका भी ट्रांसलेशन कर सकते हैं बोल करके। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको करके दिखाता हूँ। सिंपल से आपको यहाँ पर माइक पे क्लिक कर देना है, उसके बाद आपको बोलना है। तो यहाँ पर मैं दोस्तों बोलता हूँ, place a pencil on one side of the scale and compass box on the other side of the scale, write which side will went down why. तो यहाँ पर दोस्तों मैंने जो भी ऊपर इंग्लिश में बोला यहाँ पर आपको नीचे हिंदी में कन्वर्ट दिखा आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों मैं बैक आ जाता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आपका दूसरा जो तरीका है बहुत ही बेहतरीन है। जैसे आप दोस्तों किसी भी इंग्लिश न्यूज़पेपर को या फिर इंग्लिश किताब को अगर आपको पढ़ना है तो सिंपल सा आपको इस कैमरा वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको इंग्लिश किताब के सामने इसे ले जाना है। तो यहाँ पर आप दोस्तों देखेंगे आपके सामने ये इंग्लिश से हिंदी में कन्वर्ट हो जा रहा है, सिर्फ एक भी सेकंड यहाँ पर दोस्तों नहीं लग रहा है।
उसके बाद दोस्तों अगर आप आप अपने फ़ोन के किसी भी वर्ड को इंग्लिश से हिंदी में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप दोस्तों कैसे कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर मैं एग्जाम्पल के लिए जिसे मैं अपनी वाई टी स्टूडियो ओपन करता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जैसे मुझे ये सब इंग्लिश समझ में नहीं आ रही है तो मुझे क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले आपको इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है। दोस्तों जैसे यहाँ पर मैं इसका स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ, मैंने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया। अब दोस्तों क्या करना है आपको, सिंपल सा आपको आ जाना है अपने Google Translate एप्लीकेशन में, इसको आपको ओपन करना है। उसके बाद आपको यहाँ कैमरा वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपने जो अभी स्क्रीनशॉट लिया है आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपने जो अभी स्क्रीनशॉट लिया है उस स्क्रीनशॉट को आपको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर जैसे मैं इस वाले को सिलेक्ट कर लेता हूँ तो यहाँ पर दोस्तों ऑटोमेटिक देखेंगे ये इंग्लिश से हिंदी में कन्वर्ट कर दिया है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।